Hello everyone, I am Ayesha from National Academy of Fire and Safety. तो आज मैं आपको excavation Safety के बारे में बताऊंगी कि excavation Safety हम कैसे प्रिवेंट कर सकते हैं, excavation hazards किस किस टाइप के हो सकते हैं और हम क्या प्रिकॉशंस लें ऐसी जिसकी वजह से हम ये खतरा आने से रोक सकते हैं और काम भी सेफ्टी से कर सकते हैं। अब excavation क्या होता है? Excavation होता है जो कंस्ट्रक्शन साइट्स रहती हैं वहाँ पे जो गड्ढे खोदे जाते हैं और कंस्ट्रक्शन के लिए, उसका बेसमेंट बनाने के लिए, तो उसे कहते हैं excavation. ठीक है, बिल्डिंग्स बनती हैं उनको बोलते हैं excavation. बिल्डिंग्स बनने के लिए जो गड्ढे खोदे जाते हैं उसको बोलते हैं excavation. ठीक है, अब excavation ऐसा भी हो सकता है कि कोई सुरंग है उसमें आपको वर्क करना है तो उसे भी बोलेंगे excavation. ठीक है, तो इसके बारे में मैं आपको बताऊंगी। अब देखिए किस किस तरीके के हज़ार्ड हो सकते हैं। ठीक है, excavation अब सेफ्टी हम कैसे रख सकते हैं, excavation कैसे हज़ार्ड हो सकते हैं। तो देखिए क्या होता है, केव्स इन हज़ार्ड हो सकता है। जैसे कि आप मान लीजिए किसी सुरंग में काम कर रहे हैं तो वहाँ आपको कोई हज़ार्ड हो सकता है। जैसे कि मान लीजिए आपने गड्ढा खोदा है, अभी आप वहाँ वर्क कर रहे हैं, अब मान लीजिए कोई व्हीकल वहाँ से क्रॉस हुआ, निकला वहाँ से, तो उसके निकलने के बाद जो मिट्टी है वो क्या हुआ, वापस जो आपने गड्ढा खोदा उसके अंदर आ गई। ठीक है, और वहाँ वर्कर काम कर रहा है, तो ये एक हज़ार्ड हो सकता है। मान लीजिए किसी की पाइपलाइन वहाँ से गई है या electrical cables वहाँ से गई हैं, तो वो एक हज़ार्ड हो सकता है। मान लीजिए इलेक्ट्रिसिटी फ्लो हो रही है और किसी ने वो जो वर्कर वर्क कर रहा है उसने वहाँ पे ऐसे खोदना शुरू किया और वो इलेक्ट्रिकल वायर जो है वो वहाँ से टूट गया। ठीक है, तो इलेक्ट्रिक शॉक भी हो सकता है, है ना। तो ये सारी चीज़ें इस टाइप के हज़ार्ड हो सकते हैं। हो सकता है पाइपलाइन फूट जाए तो वाटर फ्लो होना शुरू हो जाए, वाटर फ्लडिंग होने लगे। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें हमें चेक करते रह, रहना पड़ेगी, उसके बाद हम वर्क कर सकते हैं वहाँ पे। इन सारी चीज़ों पे ध्यान देंगे तभी हम यहाँ पे वर्क कर पाएंगे। तो देखिए जैसे मैंने आपको बताया केव्स इन, ये इस टाइप का हज़ार्ड हो सकता है। ये पिक्चर में आपको दिख रहा होगा व्हीकल क्रॉस किया और ये इस तरीके का हज़ार्ड हो सकता है। ठीक है, मटेरियल्स इक्विपमेंट्स फॉलिंग हो सकता है। क्या हो सकता है, जैसे सामान कुछ आपने ऊपर रख रखा है, मिट्टी के ऊपर रख रखा है या आसपास रख रखा है, व्हीकल क्रॉस हुआ तो वो equipment जो भी ऊपर रखा हुआ है तो वो नीचे गिर सकता है। ठीक है, तो इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना होगा। इस टाइप के हज़ार्ड excavation वर्क पे हो सकते हैं। अब देखिए जब भी excavation साइट है कोई जहाँ ऐसा वर्क चल रहा है तो उसे प्रोटेक्ट करके रखनी पड़ेगी और supported करके रखनी पड़ेगी सेफ गार्ड एम्प्लॉयज़ से। ठीक है, वहाँ पे एम्प्लॉयज़ होने चाहिए जो गड्ढा खुद रहा है वहाँ पे, मतलब लोग और भी होने चाहिए जो देखभाल कर सकें कि ऐसी कोई सिचुएशन क्रिएट ना हो सके।
ठीक है, वहाँ पे मतलब कॉलिंग करने के लिए भी एक लैंडलाइन अवेलेबल होना चाहिए, जिससे ऐसी कोई हज़ार्डस सिचुएशन आती है तो तुरंत हम कॉल कर सकें, है ना। कॉल फर्स्ट यहाँ पे देखिए मेंशन भी है कि ऐसी कोई प्रॉब्लम आएगी तो वो लोग कॉल कर देंगे, दो तीन लोग जो बाहर खड़े रहेंगे वो इस चीज़ की चेक कर चेकिंग कर सकते हैं, वो देखभाल कर सकते हैं वहाँ की। जो गड्ढे में काम कर रहा है वो तो वर्क करेगा ही, साथ ही लोग जो रहेंगे वो भी देखभाल कर, करते रहेंगे। सेकंड हम क्या कर सकते हैं सेफ्टी में, हम बैरिकेड्स यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए आपने गड्ढा खोदना शुरू किया, अभी मान लीजिए कोई व्हीकल है, उसने नहीं ध्यान दिया, वो व्हीकल ही गड्ढे में गिर जाए, तो जो व्हीकल गिरा उसका भी लॉस और जो काम कर रहा है उसका भी, है ना। तो हमें क्या करना चाहिए, बैरिकेड कर देना चाहिए वो एरिया और सिग्नल्स दे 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 देने चाहिए कि यहाँ पे गड्ढा खोदा जा रहा है, इतने से इतने फीट का रोड वर्क चल रहा है, इतने फीट पर आप रुक जाइए या स्लो कर लीजिए, स्पीड स्लो कर लीजिए, ये सारी चीज़ें का एक बैरिकेड लगा देना चाहिए, ठीक है, कि यहाँ वर्क चल रहा है, ठीक है। तो इससे क्या होगा, सामने वाला भी सावधान हो जाएगा कि आगे वर्किंग चल रही है, क्योंकि ये वर्क तो कहीं भी स्टार्ट हो सकता है। मान लीजिए रोड के किनारे ये वर्क हो रहा है, ये गड्ढे जो है रोड के किनारे पर खोदा जा रहा है, या फिर कोई व्हीकल क्रॉस हो रहा है, मान लीजिए जो साइट है वहीं पे कोई सामान आ रहा है, तो उनको भी ध्यान रहे कि इतने से इतने एरिया से हमें बच के जाना है, इसलिए बैरिकेड्स का यूज़ किया जाता है। साथ ही हमें याद रखना चाहिए कि जब भी excavation साइट के नियर से हम निकल रहे हैं तो हमें वॉकिंग, धीरे-धीरे वॉक करना चाहिए, मतलब ध्यान रखना चाहिए कि जहाँ से हम निकल रहे हैं वो जगह excavation साइट है, तो इसका ध्यान रखते हुए वहाँ से गुजरना चाहिए। बैरिकेड करना चाहिए एरिया, ये मैं बता चुकी हूँ, और प्रॉपर पीपीईज पहनने चाहिए जब भी आप ये वर्क कर रहे हैं तो, ठीक है। तो इस तरीके से आप अपनी सेफ्टी प्रिवेंट कर सकते हैं, प्रिकॉशंस ले सकते हैं, सेफ्टी प्रिकॉशंस ऐसे यूज़ कर सकते हैं आप। अब देखिए इसके साथ जैसे कि वर्क जो चल रहा है उसमें अब क्या गड्ढा खोद दिया, ठीक है, आपने एक गड्ढा खोद दिया है, एक लंबा सा गड्ढा खोद दिया है, अब वहाँ पे और वर्क चलना है। अब ऐसा ना हो कि मिट्टी जो है वो दह के वापस क्या हो, वो गड्ढा जो खोद रखा है जिसमें वर्क करना है वो मिट्टी वापस उसमें भर जाए, तो इससे कैसे हम बच सकते हैं, है ना। हमें तो वर्क करना है वहाँ पे, तो समय भी लग सकता है, तो वो गड्ढे हम कैसे बचा के रख सकते हैं, ऐसा ना हो वापस मिट्टी उसी में गिर जाए जाके। तो हम क्या कर सकते हैं, सोरिंग कर सकते हैं। सोरिंग की मैं आपको कुछ पिक्चर्स दिखाती हूँ कि जिस तरीके से आप सोरिंग कर सकते हैं, तो उससे क्या होगा, वो गड्ढा भी आपका सेफ रहेगा और वापस उसमें मिट्टी भी नहीं गिरेगी, ठीक है। तो क्या होगा, उनकी पिक्चर्स मैं आपको दिखाती हूँ पहले।
ये देखिए इस तरीके से सोरिंग कर दी जाती है। अब देखिए आसपास मिट्टी डली हुई है, पर ये जो गड्ढा जो है वो सेफ हो गया है, अब इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी वर्क करते समय। तो इसे कहते हैं सोरिंग। ठीक है, अगर हम सोरिंग कर देते हैं तो क्या होगा, हम सेफली वर्क भी कर पाएंगे इसमें और गड्ढे को भी कोई परेशानी नहीं आएगी, हम आगे भी इसमें वर्क कर सकते हैं अभी। ठीक है, अब देखिए ये excavated material रखा हुआ है यहाँ पे। अब ये क्या है, ये जेसीबी जो आई और देखिए वहाँ से मटेरियल ले सकते हो, और नीचे जो इंसान है वो क्या कर रहा है, सोरिंग कर रहा है। तो ये क्या हुआ, रॉन्ग हुआ ना। अब वो सोरिंग कर रहा है और ये ऊपर से ये वर्क कर रही है मशीन, तो क्या हो सकता है, जेसीबी वर्क कर रही है तो क्या हैजार्ड क्रिएट हो सकता है ना। तो ऐसा बिल्कुल नहीं करेंगे। तो इसके लिए अपन कैसे वर्क कर सकते हैं ये मैं आपको बताती हूँ। इस तरीके से पहले सोरिंग की जाएगी, वन मीटर अवे रहेगा वो व्हीकल, ठीक है, और ये जो मटेरियल है वो भी वन मीटर अवे रहेगा, ठीक है, और ये सोरिंग कर दी गई है। तो इस तरीके से अगर हम वर्क करते हैं, सोरिंग करते हैं, तो क्या होगा, excavation जो साइट चल रही है, जो वर्क चल रहा है, वो सेफ्टी से हम कर सकेंगे। और इस वाली पिक्चर में क्या हो रहा था ना, तो ये वन मीटर अवे है, ठीक है, जो मटेरियल है ये भी ठीक से वन मीटर अवे नहीं है, क्योंकि वो, अ, जो सोरिंग कर रहा है वहाँ से मेज़र किया तो इतना हो रहा है, ठीक है, excavated material भी ठीक से नहीं रखा हुआ है, तो इस वजह से ये जो सिचुएशन बन रही है, जो अनसेफ, ये क्या है, एक अनसेफ कंडीशन बन रही है, ठीक है, और पर्सन उसके नीचे खड़ा है, अनसेफ एक्ट हो गया अभी ये, तो ये करना बहुत ही अनसेफ है। तो इससे क्या है, एक हज़ार्ड क्रिएट हो सकता है, कोई भी खतरा हो सकता है। पर जो नेक्स्ट, जो इससे पहला मैंने आपको पिक्चर दिखाया ये वाला, ये एकदम सेफ है, इसमें कोई भी ऐसी सिचुएशन क्रिएट नहीं हो रही, ऐसी कोई भी अनसेफ कंडीशन नहीं बन रही जिसकी वजह से एक्सीडेंट हो सके, ठीक है। तो ये था आज excavation hazard किस टाइप का होता है, excavation वर्क अगर आप कर रहे हैं तो आप क्या कर सकते हैं, कैसे सेफ्टी प्रिकॉशंस ले सकते हैं। साथ ही ये भी एक थोड़ा हार्ड वर्क होता है, तो इसमें आपको थोड़ी सेफ्टी रखना भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। अगर आप सेफ्टी से काम करेंगे तो दोनों चीज़ें सेफ रहेंगी, एक्सीडेंट भी नहीं हो पाएगा और जो पर्सन वर्क कर रहा है उसको कोई भी हार्म नहीं हो पाएगा। तो ये था आज excavation safety. So thank you.